Morning everyone, welcome to Stree corner. मैं हूँ आपकी फ्रेंड आराधना। डेली से आज थोड़ा लेट उठी हूँ, साढ़े चार बजे। गुनगुना पानी पी हूँ, अपने थायराइड की पिल्स ली हूँ और अब पढ़ने बैठ गई हूँ। अभी हस्बैंड नहीं है, इस वजह से मैं बीच में ही पढ़ रही हूँ ताकि बच्चे गिरे ना। बज गए हैं और अब मैंने पढ़ाई बंद कर दी है। मैं अपना डेली का योगा कर रही हूँ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेरे लिए क्योंकि मैं थायराइड की पेशेंट हूँ और अभी मेरा प्रेगनेंसी की वजह से वेट भी बढ़ा हुआ। हर women को अपने लिए 10 से 15 मिनट टाइम निकाल करके एक्सरसाइज डेली ज़रूर करना चाहिए। अब नहाने के बाद मैं रेडी हो रही हूँ, जो हम सब होते हैं डेली। हमें भले ही घर में रहना है तो क्या, बट खुद को मेंटेन रखना चाहिए। इससे सामने वाले को भी अच्छा लगता है और हम भी कॉन्फिडेंट रहते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जब हमें बाहर जाना हो तभी हम रेडी हों, तभी हम तैयार हों। अगर हम अच्छे दिखेंगे तो किसको अच्छा नहीं लगेगा। तो ये ज़रूरी है कि हम खुद को मेंटेन रखें। रेडी होने के बाद फिर डेली का पूजा। अभी नवरात्रि चल रही है तो मैं वैसे तो हर नवरात्रि में दुर्गा सप्तशती का पाठ करती थी, पर इस बार नहीं कर रही हूँ क्योंकि बच्ची छोटी है और वो बीच में अक्सर उठ जाती है, देर तक मैं पाठ नहीं कर सकती हूँ, इसलिए सिर्फ दुर्गा चालीसा ही पढ़ती हूँ। और अब जो हम सब महिलाएँ करती हैं, हम सब women करती हैं, छत पे कपड़े डालना, ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट काम है हम लोगों के लिए। और जो काम करता है उसके लिए काम कभी ख़त्म नहीं होता है। अभी देखिए मेरे कपड़े भी पड़ गए हैं और गिया अभी तक सोई है, अभी तक ये लड़की उठी नहीं है। साढ़े सात हो गए हैं, इसके स्कूल का टाइम थोड़ा
गिया ए गिया गिया उठ जा बेटा, स्कूल का लेट हो जाएगा। चलो उठो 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 उठो। गुड मॉर्निंग, जय श्री कृष्णा।
गिया नहीं उठी है इसलिए मैं उसको छोड़ दी हूँ कि तब तक अपना किचन का काम ही कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके लिए तब तक टिफ़िन बना लेती हूँ, सबको चाय बना के दे देती हूँ। और मैं दोपहर के लिए भी अभी ही दाल बना लेती हूँ ताकि दोपहर में मुझे आराम रहता है और टाइम भी थोड़ा मिल जाता है। अभी चाय बना करके सबको दूँगी, गिया का नाश्ता भी तैयार कर लूँगी इसी में उसको टिफ़िन देने के लिए। गिया ने अभी दो हफ्ते पहले ही स्कूल जाना स्टार्ट किया है, इसलिए मैं उसको टिफ़िन में आलू को काट करके हल्का फ्राई कर देती हूँ और उस पर नमक और सॉस लगा करके उसको बोलती हूँ कि फ़्रेंच फ्राइज़ है, तो वो उसी वजह से एक रोटी और फ्रेंच फ्राइज़ के नाम पे लेके जाती है टिफ़िन में और उसको ख़त्म भी करके आती है। अब मेरी चाय भी बन गई है, सबको मैं चाय दूँगी, नाश्ता भी बन रहा है। और इसी में पापा का फ़ोन आ गया है, डिस्कशन हो रहा है इंगेजमेंट की तैयारियों पे।
बीस अप्रैल को देवर की इंगेजमेंट है तो तैयारियाँ स्टार्ट हैं। गिया अभी तक नहीं उठी, अब उसको ज़बरदस्ती करके मैं उठाऊँगी क्योंकि फिर स्कूल का लेट हो जाएगा। वैसे तो वो हमेशा उठ जाती है पर आज नहीं उठी है और अब उठते ही अपनी बहन को परेशान करने लग गई। जिसके भी दो बच्चे होंगे वो इस प्रॉब्लम को सफ़र कर रहे होंगे कि बड़े बच्चे छोटे बच्चों को कितना परेशान करते हैं, बेचारों को चैन से सोने भी नहीं देते। हस्बैंड रहते हैं तो मुझे बहुत ही हेल्प हो जाती है, गिया को वो पूरा संभाल लेते हैं।
Good morning. Good morning.
But कोई नहीं, काम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, शाम तक हस्बैंड भी आ जाएंगे तो जेन्युइनली मुझे बहुत हेल्प मिलती है हस्बैंड के आ जाने से। गिया भी अभी छोटी ही है, सिर्फ तीन साल की है, तो वो भी मुझ पे ही डिपेंड है, उसको भी मुझे ही रेडी करना पड़ता है। अभी तो वो बहुत ही मैच्योर है अपने एज के बच्चों के हिसाब से, अपने बहुत से काम खुद कर लेती है, मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। बट फिर भी बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। गिया को रेडी करके स्कूल में भेज देती हूँ, उसके बाद मुझे टाइम मिलता है। अभी नया नया इसने स्कूल स्टार्ट किया है तो अभी तो एक्साइटेड है स्कूल जाने के लिए। अब नौ बज गए हैं और गिया चली गई, मैं मम्मी नाश्ता कर रहे हैं। इसके बाद मैंने छोटी को भी नहला करके तैयार कर दिया है ताकि ये सो जाएगी तो मुझे पढ़ने को टाइम मिल जाएगा। ग्यारह बजे तक देखिए मेरा सारा लगभग काम ख़त्म हो गया है, छोटी भी सो गई और अब मैं पढ़ने बैठ गई हूँ। गिया आती है साढ़े बारह बजे, तब तक मेरे पास डेढ़ घंटे लगभग टाइम होता है, मैं इस टाइम पढ़ लेती हूँ। वैसे काम तो देखिए तो बहुत सारे होते हैं जो काम कभी ख़त्म नहीं होते हैं, और मेरा शादी का घर है, अभी घर में शादी है तो काम तो बहुत ही हैं, पर उनको मैं अभी इग्नोर करके जो नॉर्मल डेली रूटीन का काम है सिर्फ उनको ही ख़त्म करके और अभी पढ़ने बैठी हूँ, क्योंकि एग्ज़ाम भी सर पे है। एग्ज़ाम पता नहीं कब होगा, अब इंगेजमेंट के टाइम में तो नहीं है, तो ये फ़िक्स है कि मई में ही होगा और मई में ही शादी भी है। स्कूल से आने के बाद गिया अपनी शैतानियाँ शुरू कर देती है, डेली की तरह अपनी बहन को परेशान <laughs> करना, उसके साथ खेलना। अब मैं उसको होमवर्क करा रही हूँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी उसने स्टार्ट किया है और उसको केयर करने की बहुत ज़रूरत है, तो मुझे उसको भी टाइम देना पड़ जाता है, उसको होमवर्क कराना पड़ता है। अभी वो सिर्फ ए बी सी यही सब लिख रही है। अब शाम के साढ़े चार बज गए हैं और हस्बैंड अभी सो रहे हैं क्योंकि बनारस से गोरखपुर तक ड्राइव करके आए हैं तो थक गए हैं। मैं अपना असाइनमेंट का वर्क कर रही हूँ, गिया अपनी शैतानियाँ कर रही है, टीवी देख रही है। गिया के स्कूल से आने के बाद मैं पढ़ नहीं पाती हूँ क्योंकि वो भी अभी बच्ची है, उसका भी कोई गलती नहीं है, इसलिए मैं असाइनमेंट कर लेती हूँ इस टाइम पे।
जब तक मैं नीचे काम कर रही हूँ तब तक हस्बैंड ने गिया को सुला दिया और छोटी को भी संभाल रहे हैं और अब सब सो गए हैं और मैं भी सोऊंगी।